तुकि भगवान जी के खर बहुत सारे लोग हैं ना अब अगर पंडीजी सिर्फ हमारे दादा जी के लिए खाना खाएंगे तो फिर दूसरों के दादा जी क्या खाएंगे लेकिन फिर नीरे दादा जी तो बाकी कितन भूक करें जहेंगे ना तुम जवाब सुनते भी हो या उसमें सवाल डूनते हो चलो चलो ये टिफिन लो और वाच मैन के साथ मंदिर जाओ और पंडित जी को खाना किला के वापस आजाओ ठीक है लेकिन अभी तो मेरे फेवरेट शो आने वाला है बिटा प्लीज देखो पापा संगपपूर गये मंदिर में पंडिक जी आलूपूरी खाएंगे लेकिन वहां भगवान जी के पास दादा जी को बटर चिकन मिल जाएगा ओ मैजिक आलूपूरी बटर चिकन मन जाएगा हां मुझे तो जरूर देखना है एक मिन यह है 101 रुपए पंड़ जी को दे देना पंड़ जी को खान खाने के तेक्षेना क्या नहीं मिलती टिकू लड़ू चाहिए या नहीं हां तो फिर जल्दी जाओ पंड़ी को खाना कहला के वापसा ओके गो रेड़ी फॉर दे मिशन के यह सेट को कि वाच्मन अंकल अदे बापदे वाच्मन अंकल कि वाच्मन अंकल वाच्मन अंकल पंड़ी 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 प्रवाद भूका हूं मैं दो दिन से कुछ खाया नहीं हूं बच्चा अल्ला के नाम पर ते दे कुछ इसमें क्या है खाना खाना दो दिन से कुछ खाया नहीं हूं ते दे पेटा मेरे दाटाची ने एक साल से कुछ नहीं खाया है एक आड़ीया दू आप पंड़त बंड़ी लोग आपको खाना भी खिलाएंगे और दक्षिना भी देंगे पर आपको भीक नहीं मांगनी पड़ेगी आड़ीया नहीं खाना चाहिए खाना मतविए यह दर कोई दूसरा मंदिर मंदिर तो नहीं मंदिर तो बन्दल बगवान ६गवान के नामANGखर बगवान के नाम के नाम के दे न के लिए न内感ोरके complex एप अप्पंडित जी होना नहीं बट बिट अमें पंडित नहीं हूं लगते हाप घलत जगह आगया हो यह गलत जगह है नहीं जगह है तो सही है आप गलती से आगया हों अम अगली वाली गली में है यह क्याँ फिर यह मस्जिद है अल्ला का दरबार है यहां क्या होते हैं जैसे मंदिर में आप बगवान की पूजा करते हो वैसे ही मस्जिद में अल्ला की अबादत करते हैं आप कौन हो मैं यहां का मौलवी हूं मौलवी मतलब जैसे मंदिर में पंडित होते हैं, यसे मस्जीद में मौल भी होते हैं, तो आप दुनों से हमो, हाँ मतलब एक तरीके से कह सकते हैं, आज मेरे दाधाजी की बरसी है, आप प्लीज ए खाना का लीजी, मैं क्यों? क्योंकि आप मश्जीद के पंडित हो ना? तो नहीं बिटा, यह खाना मेरे ल्ही है, पता है, यह खाना दादा जी के लिए, आप यह खाना इधर खाउगे, उन्हें वाप बटर्चिकन मिलेगा, उन्होंने इत साल से कुछनी कहा, आप प्लीज यह खाना कहले जे, तो मंदीर क्यों नहीं चले जाते, मैं गया था, मैरे बहुत धूंडा माँ कोई भी नहीं था वेटा जो पांडित कर सकता है उं मौलवि नहीं कर सकता अब आप यह आप इने तो कहा कि आप दोनु सेम हो खाना इह थो खाना इसमें लड्डू भी है अब आप समझ क्यों ही रहे हो पंडित और मौलवी सेम हो के भी अलग हैं अब आ तो तुम्हारे दादा जी को नहीं मिला तो अब क्या पंडित जी से कम पावरफुल हो तुम्हारा काम मंदिर में हो सकता यहां नहीं क्यों मंदर और मस्जित में क्या फर्क है तुम किस भगवान को मानते हो ? शेट टो शेट शेव जी की पूजा करने के लिए हनुमान मंदिर जाते हो क्या? नहीं ना यही फर्क बहगवान और ऐल्ला में है लेकर मंमई याटी है या क्लिशा मैं वैसे अल्ला कितने है तो इक है वंदे इने तो आप इतने शोर केशो कि बगवान और अल्ला सेमी है जैसे मेरा नाम राहुल है मम्यों मेरे को टिककू बुलाती है पापा मेरे को रौकी बुलाते है मेरे दोस मेरे को राहु बुलाते है लेकिन हूतों में ही कि राहुल वैसे ही शिवजी, अल्ला, हनुमान सब सेमी है लेकिन यहां सिर्फ अल्ला मिलते हैं अल्ला सिर्फ मर्जिद में ही मिलते हैं नहीं अल्ला तो सारे जहान में मिलते हैं इस सड़क पे? हाँ मॉल में? हाँ सबजी बजार में? हाँ मंदर में भी? हाँ भाया तो फिर मजड़ित मैं भवान क्यों नहीं मल सकते हैं? वैसे अगर मैं अल्लाः से कुछ मांगना चाहूँ, क्या वो मेरी बाट सुनेंगे? बिलकुल, बिलकुल सुनेंगे. तो अगर अल्लाः मेरी बाट सुनने को तयार है, तो आप क्यों नहीं सुन रहें? काउन सा लट्डू है मेरे दाल्ड़ जी भी हमेशे लट्डू से इशोडू करते दें सब को सम्मत दे भगवाई और ये दक्षना नहीं बेटा ये किसी घरीब को दे देना ओके बाइ उम्र जहनत कभी कुछ ऐसा न सिखा पाई वो सच्चाई जो भोली आँखों में दिखाई कोश्मी भरे दिलों में नांधेरों का निशा हो पर नजर में बशे में मौला तेरा ही गुवाई